मोती द्वारा स्वास्तिलाब चंदर्मा के रत्न मोती की सबसे खास बात है कि इस रत्न को कोई भी व्यक्ति धान कर सकता है। यानि जिन लोगों को अपनी राशी या कुंडली का कोई ग्यान न हो बे भी मोती धान कर सकते हैं। मोती रतन धार्ण करने से अनेक स्वास्तिलाब मिलते हैं, जैसे मोती चंद ग्रह से जुड़ा रतन है और चंदर्मा का पफाव मनुष्रिक के मस्तिश्क पर सबसे अधिक होता है। इसलिए मोती धार्ण करने से मन शांत, शीतल और सकरात्म विचारों से परिपून रहता है। और साथ ही इसे धार्ण करने से पत्री, मूत्र रोक, जोड़ों का दढ़ भी ठीक होता है। मोती धारन करने से कलात्मक वर रचनात्मक कारियों के पती आकर्शन बढ़ता है और समाज में मान सम्मान प्राप्त करने का सोभागय प्राप्त होता है। आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए शुद्र मोती धार्ण करने वालों पर देवी लक्ष्मी की असीम कृपा बनी रहती है। इसे धार्ण करने से दामपत्य जीवन मधूर्ता एवन सामंजस से बरकरा रहता है। मोती रतन धार्ण करने से राहू और केतु के बुरे प्रभाफ कम होने लगते हैं। स्थ्री यदि बाए हाथ में इसे पहने तो परिवार खुशियां वापस आकर स्थिर रहती है। अगर संतान का स्वास्त हमेशा खराब रहता हो तो बच्चे के गले में चांदी से बने चंद्रमा के साथ मोती बहनने से बच्चे का स्वास्त ठीक रहता है। ऐसा मानना है कि यदि हमेशा धन की कमी रहती हो तो अपने पूजा स्थान पर दो मोती लेकर पीले कपरे में मान करकने से घर में धन की कभी कोई दिक्कत नहीं होती